दोस्तों welcome back to this new video. और अभी मैं हूँ Harishchandra Fort के कोकन कड़ा पर। यहाँ से जो सनसेट का व्यू है ना वो काफ़ी ज़बरदस्त दिखाई देता है। यह मैंने पिछले व्लॉग में कवर किया था। और अभी सुबह हो चुकी है, हमने रात भर कैंपिंग की थी यहाँ पे, वो भी आप पिछले व्लॉग में देख सकते हैं। और अभी हम इस फोर्ट में मौजूद एक ऐसी गुफ-, गुफा देखने वाले हैं जिस गुफा में काफ़ी बहुत बड़ा शिवलिंग है। वो शिवलिंग पानी से भरा हुआ रहता है और जो पानी इतना ठंडा है कि वहाँ तक पहुँचना काफ़ी मुश्किल है। अ, उस गुफा का नाम है केदारेश्वर गुफा, केदारेश्वर केव। उस गुफा में एक और इंटरेस्टिंग चीज़ ये भी है कि वो पूरी गुफा जो है और उसकी ऊपर की जो पहाड़ी है वो चार खंभों पर टिकी है और उन चार खंभों में से तीन खंभे अभी तक टूट चुके हैं और वो पूरी, पूरा मंदिर, पूरा पहाड़ एक खंभे पे टिका है। तो चलिए वो इंटरेस्टिंग गुफा हम देखने को चलते हैं। वहाँ पे जो शिवलिंग है उसकी ऊंचाई करीब पाँच से छः फीट है और पानी से पूरा घिरा हुआ शिवलिंग है। को-, पहुँचने की कोशिश हम करेंगे। हालांकि ऐसा बताया जाता है कि उस शिवलिंग तक पहुँचना काफ़ी मुश्किल है। तो चलिए हम कोशिश करते हैं, आप भी हमारे साथ बने रहिए। वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए प्लीज़। तो चलिए। और इस हरिश्चंद्रगढ़ पर जितने भी प्लेसेस है उसके मैंने सेपरेट वीडियोस बनाए हैं, तो उसकी प्लेलिस्ट मैं आपको यहाँ पर दे दूंगा, आप उसे ज़रूर देखिए। रास्ता आप देख सकते हैं काफ़ी कठिन है। और ये मेरा दोस्त देखिए जो मेरे साथ है, ये विदाउट शूज़ यहाँ पर आया है मेरे साथ। जो करीब साढ़े चार हज़ार फीट हमने ऊंची हमने क्या ट्रैकिंग की है, तो उसका भी व्लॉग हमने बनाया है, आप ज़रूर देखिए। अभी हम पहुँच रहे हैं kedareshwar mandir की तरफ। शायद हमारा रास्ता हमने गलत ले लिया, चलो ट्राई करते हैं यहाँ से जाने के लिए।
तो इस तरह से हम सिर्फ Maharashtra ही नहीं बल्कि पूरे भारत की सबसे रहस्यमय गुफा और उस गुफा में मौजूद एक अद्भुत शिवलिंग को देखने के लिए निकल पड़े, जिसका संबंध सीधे kalki avatar से जुड़ा है। उस गुफा तक पहुंचने का रास्ता काफ़ी कठिन है। अगर भारत में ज़्यादातर लोग इस गुफा के बारे में नहीं जानते हैं तो इसका कारण ये भी है कि इस गुफा तक पहुंचना आसान नहीं है। एक तो ये गुफा हरिश्चंद्रगढ़ पर साढ़े चार हज़ार फीट ऊंचाई पर मौजूद है और इतनी ऊंचाई पर भी जंगल से होकर इस गुफा तक हमें पहुंचना पड़ता है। और फिर भी ये बारिश का मौसम नहीं है, वरना यहाँ पर बारिश के मौसम में उस गुफा तक पहुंचना लगभग नामुमकिन हो जाता है। और आखिरकार ये हम पहुंच गए केदारेश्वर गुफा मंदिर में, जो Maharashtra के अहमदनगर के पास हरिश्चंद्रगढ़ पर मौजूद है। इस मंदिर का जो जिक्र है वो मत्स्य पुराण, स्कंद पुराण, अग्नि पुराण और शिव पुराण में भी मिलता है। इतना ये मंदिर प्राचीन है।
तो ये है दोस्तों, आखिरकार हम पहुंच गए हैं केदारेश्वर केव, जिसके बिल्कुल बीचों बीच मौजूद है एक बहुत बड़ा शिवलिंग।
पूरी तरह से पानी से घिरा हुआ ये शिवलिंग है। अगर आपको प्रदक्षिणा करनी है तो पानी में आपको चक्कर लगाने होंगे और ये पानी ऐसा वैसा नहीं है, काफ़ी ठंडा पानी है ये। और शिवलिंग की जो ऊंचाई है वो करीब पाँच से छः फीट इतना ऊंचा है ये शिवलिंग। और यहाँ पर देखिए चार पिल्लर थे, उस चार पिल्लर में से अभी ये एक ही पिल्लर बचा है। इसके पीछे एक स्टोरी बताई जाती है।
इस मंदिर के निर्माण के बारे में काफ़ी अलग-अलग राय है। एक दावा ये है कि इस मंदिर का और गुफा का निर्माण सतयुग में किया गया था, तो एक दावा ये भी है कि इसका निर्माण छठवीं शताब्दी में हुआ था। यहाँ पर आपको एक ऐसा अजूबा देखने को मिलता है जैसा शायद आपको किसी और गुफा में या फिर किसी और शिवलिंग के पास देखने को नहीं मिलेगा। ये गुफा अपने आप में एक ऐसा कैलेंडर है जो चारों युगों को दर्शाता है और कलयुग खत्म कब होगा इसका भी जवाब इस मंदिर में छिपा है। यहाँ पर इस शिवलिंग के पास ये जो आप एक खंबा देख रहे हो, ये वो इकलौता खंबा है जिसके ऊपर ये पूरी की पूरी छत टिकी है। ऐसा कहा जाता है कि इस छत के नीचे पहले चार बड़े-बड़े पत्थर के खंबे हुआ करते थे, लेकिन आज इन चारों खंभों में से सिर्फ ये अकेला खंबा ही बचा है, जिसे देखने पर ऐसा लगता है कि मानो इस पूरी गुफा की छत का जो भार है वो अकेले इसी खंबे पर टिका है। इस खंबे को लेकर एक और कहानी भी बताई जाती है जिसका संबंध kalki अवतार से जुड़ा है। ये जो शिवलिंग इस गुफा के बिल्कुल बीचों बीच आप देख रहे हो, इसकी लंबाई करीब पाँच फीट है और यहाँ के पुजारियों द्वारा इस शिवलिंग की नियमित रूप से रोज पूजा की जाती है। हालांकि यहाँ का जो पानी है वो काफ़ी ठंडा रहता है, इसीलिए इसमें से होकर शिवलिंग के पास पहुँचना आसान नहीं है। इस पानी की एक और खासियत ये बताई जाती है कि गर्मी के मौसम में ये पानी काफ़ी ठंडा रहता है, तो वही सर्दियों के दिनों में ये पानी ठीक-ठाक गर्म रहता है। अब इसके पीछे का रीज़न क्या है वो आज तक कभी पता नहीं चल सका। और यही नहीं, बताया जाता है कि इस पानी की लेवल जो है वो हमेशा शिवलिंग के नीचे ही रहती है, मतलब शिवलिंग कभी पानी में डूबता नहीं है। और आप यहाँ पर वाटर लेवल के निशान भी देख सकते हैं।
और यहाँ पे एक शिवलिंग की पूजा करते हुए एक सीन यहाँ पर उकेरा गया है। यहाँ पर एक रूम है नीचे, यहाँ पर रूम है अंदर।
ये जो चार खंबे हैं, हिंदू पुराणों के अनुसार ये चार खंबे चार युगों का प्रतीक है। और ऐसा कहा गया है कि जब कलयुग अपने चरम पर पहुंच जाएगा तो इस गुफा में मौजूद ये चौथा खंबा टूट जाएगा और उस वक्त भगवान विष्णु का kalki अवतार होगा।
तो ये जो चार खंबे हैं, चार पिलर हैं, ये पूरे पत्थर के बने हैं और इसके इस पिल्लर को लेकर एक कहानी है कि ये जो चार पिल्लर है ये चार युग को दर्शाते हैं, और जैसे भी तीन युग ख़त्म हुए तो ये तीन पिल्लर भी ख़त्म हो गए। और अभी जो ये सत, कलयुग चालू है तो कुछ वर्षों तक ये पिल्लर अभी रहेगा, और जब भी पिलर ख़त्म हो जाएगा तो ऐसा माना जाता है कि कलयुग भी उस समय ख़त्म हो जाएगा।
अगर स्पेसिफिकली बात की जाए तो इन चारों खंभों में से ये जो खंभा है जो पूरी तरह से टूट चुका है वो त्रेता युग को दर्शाता है। ये वाला जो खंभा है ये दिखाता है द्वापर युग को, या यूं कहे कि द्वापर युग के दौरान ये नष्ट हुआ था। और ये जो पिछला खंभा है ये सतयुग में नष्ट हुआ था। और ये जो सामने वाला खंभा है जिसके ऊपर इस पूरे के पूरे पहाड़ का भार है वो खत्म होगा कलयुग के आखिर में। कहा जाता है कि कलयुग के आखिरी वक्त में ये पूरा खंभा टूट जाएगा और ये पूरा का पूरा पहाड़ धंस जाएगा। देखा जाए तो इस मंदिर के बारे में काफ़ी कम लोग जानते हैं। भगवान शिव को ढूंढने के लिए लोग कहाँ कहाँ नहीं जाते, लेकिन महाराष्ट्र के एक छोटे से गांव में ही ये एक ऐसा मंदिर मौजूद है जिसका वर्णन वेदों में किया गया है और जो अपने आप में जानकारी का एक अद्भुत खजाना है, जिसमें चारों युगों का वर्णन हमें पत्थर के खंभों के रूप में देखने को मिलता है। इन टूटे हुए खंभों से एक बात ये भी पता चलती है कि इस मंदिर की हालत काफ़ी जर्जर हो चुकी है। खंभे तो हमें टूटे हुए दिखाई देते ही है, लेकिन साथ में ये जो shivalinga है ये भी हमेशा पानी में डूबा हुआ होने की वजह से काफ़ी डैमेज हो चुका है। अभी तो फिलहाल पानी कम है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो इसका निचला हिस्सा काफ़ी ख़राब हो चुका है और आने वाले कुछ सालों में ये शायद पूरी तरह से डैमेज भी हो सकता है। लेकिन इस मंदिर से जुड़ी मान्यता जो है उसकी वजह से इस मंदिर के रेस्टोरेशन पर काम नहीं किया गया, क्योंकि ऐसा करने से या ये जो पत्थर के खंभे हैं इनके साथ छेड़छाड़ करने से बहुत बड़ा प्रलय आएगा, ऐसी लोगों की मान्यता है। तो आपको क्या लगता है कि इस मंदिर का रेस्टोरेशन होना चाहिए या फिर इसके साथ जुड़ी जो मान्यता है उसके हिसाब से इस मंदिर के साथ छेड़खानी नहीं करनी चाहिए? आपकी राय मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।
तो दोस्तों इस तरह से अभी हमने देखा केदारेश्वर केव में मौजूद एक बहुत बड़ा shivalinga जिसके चार खंभों के बारे में एक इंटरेस्टिंग लेकिन थोड़ी सी अजीब स्टोरी है। उस पिलर के बारे में जो मान्यता है उसके बारे में आपका क्या कहना है मुझे आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर करिए। अभी हम नीचे उतरना शुरू करते हैं, ये अभी हमारा आखिरी पॉइंट था। तो चलिए मिलते हैं अगले एपिसोड में।